नमस्कार, आप देख रहे हैं News24 Bite. बिहार की राजनीति में आजकल भूचाल मचा हुआ है, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। अभी अभी बिहार में समाप्त हुए नगर निकाय चुनावों के दो चरणों का जो रिजल्ट आया है, उससे तो यही लग रहा है कि बिहार में आने वाले समय में कोई बड़ा परिवर्तन देखने को मिल सकता है। कल तक bjp बिहार में एक स्ट्रगलिंग यानी कि एक स्ट्रगल करती हुई पार्टी दिखाई दे रही थी, जिसके लिए कोई ना कोई उसे साथ की ज़रूरत होती थी। उसे खासकर जैसे बिहार की राजनीति में bjp को nitish kumar का है जब तक साथ मिलता रहा है तब तक bjp के साथ ही nitish kumar सरकार बनाते रहे हैं। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में बिहार में bjp एक बड़ा दल और सबसे मजबूत कंटेस्टेंट बनकर सामने आती जा रही है। अभी-अभी बिहार में दो चरणों का चुनाव समाप्त हुआ है। दूसरे चरण के चुनाव के जो रिजल्ट आए हैं उससे तो यही लग रहा है कि अब बिहार में पूरी तरह से bjp बाकी दलों से आगे निकल चुकी है। कहने का मतलब यह है कि बिहार में संपन्न हुए नगर निकाय चुनावों के दूसरे चरण का जो रिजल्ट है उसमें ऐसे तो छः छः की बराबरी यानी कि छः bjp छः महागठबंधन छः छः की बराबरी पर यह मैच खत्म हुआ है। अभी तीसरे चरण में कुछ और सीटें जो हैं बिहार के नगर निकाय चुनावों के वो तीसरे चरण में होंगे, लेकिन दो चरणों में दूसरे चरण के जो रिजल्ट आए हैं उससे तो यही लग रहा है और यही पता चल रहा है कि दोनों छः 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 नंबर लाकर बराबरी पर यह मैच टाई हो गया है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट बात यह है कि बिहार में bjp अकेले चुनाव लड़ रही थी, जबकि nitish kumar महागठबंधन के साथ जब से गए हैं तब से वे हर बात में सात दलों की एक बड़ी महागठबंधन की बातें कर रहे हैं और सात दलों की गठबंधन के बावजूद भी बिहार में अगर महागठबंधन अपने आप को मजबूत स्थिति में नहीं ला पा रही है तो इससे तो यही लग रहा है कि महागठबंधन धीरे-धीरे कमज़ोर होता जा रहा है और bjp बिहार में एक मजबूत दल के तौर पर दिखाई दे रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि <clears throat> जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिहार में नगर निकाय चुनाव या पंचायत के चुनाव किसी पार्टी के सिंबल पे नहीं लड़ा जाता है। उसमें जो प्रत्याशी जीतते हैं या जो प्रत्याशी चुनाव लड़ते हैं वे इंडिपेंडेंट लड़ते हैं, वे किसी पार्टी के समर्थक होते हैं, लेकिन पार्टी उन्हें अपना नाम या सिंबल नहीं देता है और एक तरीके से इंडिविजुअल चुनाव लड़ा जाता है। लेकिन पार्टी की पीछे से यानी कि बैक डोर से सपोर्ट जरूर रहता है और खुलकर कोई भी पार्टी इसमें किसी भी प्रत्याशी का समर्थन नहीं करता है। फिर भी जो बिहार के चुनाव का रिजल्ट यानी नगर निकाय चुनाव का जो रिजल्ट आया है, उससे तो यही लग रहा है कि महागठबंधन अब कमज़ोर हो रहा है और bjp एक मजबूत होती जा रही है। और जैसे जैसे यह प्रक्रिया और यह गेम प्लान और चाहे यह रिजल्ट सामने आ रहा है, महागठबंधन के सभी दिग्गज नेताओं के बीच एक तरीके से वो लोग परेशानी में आ चुके हैं। कहने का मतलब है कि उन लोग के चेहरे पे सिकन आ गई है और वे लोग अब अपनी नई रणनीति के तहत काम करना चाह रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दें कि जब से महागठबंधन में nitish kumar के साथ महागठबंधन की सरकार बिहार में चल रही है, तब से महागठबंधन की स्थिति और ज़्यादा खराब होती जा रही है। और ख़ासकर महागठबंधन की दूसरी बड़ी पार्टी rjd, जो कभी विपक्ष में थी और आज इस सत्ता का सुख भोग रही है, rjd के जो बड़े नेता हैं tejashwi yadav, वो भी कुछ परेशान दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि bjp अब एक मजबूत स्थिति में आती जा रही है। क्योंकि पिछले कुछ चुनाव जो बिहार में हुए हैं और उसमें जिस तरीके से bjp का परफॉर्मेंस सबसे शानदार रहा है, उससे tejashwi yadav भी थोड़े बहुत ज़रूर घबरा चुके हैं। कहने का मतलब यह है कि महागठबंधन की स्थिति अब ऐसी है कि उन्हें अब अपने काम काजों में और अपनी रणनीति में कुछ बड़े परिवर्तन करने की स्थिति पैदा हो गई है। और ऐसा लग रहा है कि जब 14 जनवरी यानी कि जब बिहार में दही चूड़ा का जब पॉलिटिक्स चलता है, उसके बाद बिहार की राजनीति में कोई बड़ा उठापटक देखने को मिल सकता है, क्योंकि rjd एक समय जो मजबूत स्थिति में थी अब थोड़ी बहुत कमज़ोर होती जा रही है। और इसी सब को लेकर tejashwi yadav भी कुछ परेशान सा दिखाई दे रहे हैं। nitish kumar के साथ जब से वो गए हैं, उन्हें उनकी पार्टी का जो वोट बैंक है उसमें भी कुछ बिखराव और nitish kumar की पार्टी के साथ जाने के बाद nitish kumar के जो वोट बैंक है उससे कुछ मदद न मिलना और भी चिंता में tejashwi yadav को डालता जा रहा है। तो देखना दिलचस्प होगा कि 14 जनवरी के बाद बिहार की राजनीति में कौन सा बड़ा परिवर्तन होता है। हम इन सभी खबरों पर नज़र बनाए हुए हैं और जैसे ही कोई बड़ा अपडेट बिहार की राजनीति से आएगा हम आपको अपने अगले वीडियो में बताएंगे। तब तक देखते रहिए News24 Bite। मुझे यानी संजीव सुमन को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।